दोस्तों लोकतंत्र का मतलब यही तो होता है कि आप आजादी से कुछ भी बोल पाएं आप आजादी से खुल कर सच को सामने रख पाएं कई बार आप अपनी प्रतिक्रियाओं को भी सामने रख सकते हैं लेकिन अगर आपको बोलने नहीं दिया जाएगा हालातों को दवाने की कोशिश एक तरफ की जाएगी और जब आप सच सामने लाएंगे तो आपको दवाने की कोशिश की जाएगी तो फिर यह कौन सा लोकतंत्र है और यह कौन सी सरकार काम कर रही है यह सोचने का वक्त आगया है आज मैं बात करूँगा हमारे देश के उन हजारों पत्रकारों की तरफ से उन हजारों लोकतंत्र के पैरोकारों की तरफ से और उन करोड़ों अभिव्यक्ति के सपोर्टरों की तरफ से जिनको सप्रेम कोर्ट की तरफ से कम से कम एक समधान तो मिलता हुआ दिखाई दिया है कर रहे थे सरकार कह रही थी कि सब कुछ ठीक चल रहा है जो वहां हो रहा है उसे खोने दीजिए वहां सब ठीक चल रहा है आप बेवज़ा को विवाद मत बनाईए लेगन इसी विवाद के बीच क्या हुआ आज सुप्रिम कोर्ड के जो सीजाई है चंदर चून और उनकी एक बेंच थी जिसके फैसली की वज़े से आज उन पत्रकारों की गिरफतारी पर रोक लगी है जिन पत्रकारों ने मनिपूर का सच सामने लाने की कोशिश की उन पत्रकारों को से वितना कुसूर था कि सेना के एक अधिकारी के फोन पर उन्होंने मनिपूर के हालातों को जानन की कोशिश की थी और उपत्रकार कोई छोटे-मोटे पत्रकार नहीं थे एडिटर्स गिल्ट ओफ इंडिया के वो संपादक थे जिनका एक बहुत लंबा अनुभव रहा है पत्रकाईता का चार दशक से ज़्यादा कानुभव उन पत्रकारों के रहा है और वो पत्रकार जब मनिपुर के हालातों को समझने और देखने गए इस्थानी लोगों से जब उन्होंने बात की तो जो तत्थे उनके सामने आए उसके बाद उन्होंने कुछ पन्नों की रिपोर्ट पेश की इस र वहाँ पर सरकारी सपोर्ट चल रहा है अन्याय करने वालों के समर्थन में पता चला कि कैसे वहाँ पर नरसंगार चल रहा है आलात बिल्कू ठीक नहीं है लोगों को कहते हैं कि शान्ती वहाँ पर मेली नहीं पा रही और इधर सरकार सभवावा ही कर रही है उनके खिलाफ मानिपूर से एक अफायार दर्च कुराए गए और इस अफायार में कुछ तस्वीरों का जिक्र किया गया जिसमें एक तस्वीर थी जिसमें बताया गया था कि ये इसी का घर जोल रहा है लेकिन पता चला कि वह गण विभाग का दफ्तर था उसको आधार बनाए गया लेकि पर जो हालात ये बत्तर हो रहे हैं हालातों के लिए आकर कौन जिम्दार है और क्या वहां की वर्स्तों इस्थिति है लगिन इसे बीच में कुछ ऐसी तस्वीर थी एक दो ऐसी तस्वीर थी जो गल जो गलत लग गए थी और उनी तस्वीरों का अधार बना कर इन तमाम विज़त को नहीं बचा सकते तो उस आवाज को उठाने वालों को भी दबाने की कोशिश करें गया यह संविदन शीलता है क्या या फिर यह संविदन हींता है यह वाके में संविदन हींता है यह देश के लोगों को सोचने का समय है यह तमाम पत्रकारों के सोचने का वक्त ह कि आखिर इस देश में क्या चल रहा है जिस सच बोलना गुना हो गया है इस देश में जिस देश में राजा हरिश्चंदर हुआ करते थे और उनके उसूलों पर ये पूरा देश चला है इस देश में क्या सच बोलना गुना हो गया है जिस देश में राजा रामचंदर हुआ क परते थे यह तमाम सवाल मैं आज आपके ओपर छोड़ता है नमस्कार आप कि अगर अगर